बच्चों, अभी तक हमने चर्चा की परिवहन और संचार के विषय पर। आज हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर। जिस प्रकार परिवहन और संचार जो है वो तृतीयक क्रियाकलाप या तृतीयक व्यवसाय के अंतर्गत आता है, ठीक उसी प्रकार जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी तृतीयक क्रियाकलाप या तृतीयक व्यवसाय का ही हिस्सा है। पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि व्यापार क्या है। व्यापार किसी भी वस्तुओं का लेन देन करना या एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करना जो है वो व्यापार कहलाता है। अब हम जब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बात करेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि अंतर्राष्ट्रीय शब्द जो है वो किसी एक देश से संबंधित नहीं है, है ना। वो विश्व के अनेक देश या हम ये कहें एक से अधिक जो देश हैं वो इसके अंतर्गत शामिल होंगे। तो जब दो या दो से अधिक देशों के बीच व्यापार हो रहा है या किसी भी वस्तुओं का, पदार्थों का, किसी भी प्रकार का लेन देन या आदान प्रदान हो रहा है तो उसे हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहेंगे। अब हम ये बात कर लेते हैं कि इस व्यापार में क्या-क्या शामिल होता है, किन पक्षों को शामिल किया जाता है। जैसे भी हमने कहा कि वस्तुओं का लेन देन या आदान प्रदान करना, एक दूसरे को लेना और देना, तो दो चीज़ या दो पक्ष जो है वो इसमें शामिल होते हैं। पहला है आयात और दूसरा निर्यात। ये दोनों पक्ष मिलकर ही व्यापार कहलाएँगे। आयात का मतलब होता है किसी वस्तु को दूसरे देश से मंगाना या दूसरे जो देश हैं उनसे लेना, और निर्यात का अर्थ होता है कि अपने यहाँ किसी भी प्रकार की जो वस्तु उत्पादित होती है या अपने उत्पाद को, अपने प्रोडक्ट को दूसरे देश को भेजना। तो जब हम प्रोडक्ट को, अपना प्रोडक्ट दूसरे देश को बेच रहे हैं, भेज रहे हैं, तो वो निर्यात कहलाएगा, और हम दूसरे देश से किसी प्रोडक्ट को, कोई भी उत्पाद जो है वो मंगा रहे हैं अपने देश में, तो वो कहलाता है आयात। तो ये दो महत्वपूर्ण पक्ष होते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के। अब इसके साथ ही हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है कितने स्तर का होता है, ये कितने प्रकार का होता है।
तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के दो महत्वपूर्ण स्तर होते हैं। पहला है आपका अंतर्देशीय व्यापार और दूसरा है बहुदेशीय या बहुपार्श्विक जो व्यापार है वो हम कहेंगे। अंतर्देशीय या आंतरिक व्यापार या हम इसी को राष्ट्रीय व्यापार जब कह रहे हैं तो इसका अर्थ है कि आ, कोई भी जो दो देश हैं इसके अंतर्गत शामिल होंगे और एक देश जो है वो दूसरे देश का प्रोडक्ट खरीदेगा और अपना प्रोडक्ट या अपनी कोई वस्तु जो है वो उस दूसरे देश को बेचेगा। तो दो देश के बीच में, दो राष्ट्रों के बीच में जब लेन देन होता है या पदार्थों का आदान प्रदान होता है तो उसे हम कहते हैं राष्ट्रीय व्यापार। और दूसरा होता है आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, या हम इसी को विदेशी व्यापार भी कहते हैं। विदेशी व्यापार का अर्थ होता है कि जब इसमें दो या दो से अधिक जो देश या राष्ट्र हैं वो शामिल होते हैं और जब भी दो या दो से अधिक देशों के मध्य में व्यापार होता है या उत्पादों का लेन देन या हम कहें आयात और निर्यात किया जाता है। जैसे कि हम भारत को ले लेते हैं। भारत में कहवा उत्पादन हो रहा है, चाय का मुख्य रूप से उत्पादन हो रहा है, तो ये क्या करेगा, दूसरे देशों को अपने यहाँ से, हम अपने देश से चाय और कॉफ़ी जो है वो दूसरे देश को निर्यात करेंगे, बेचेंगे। और अपनी ज़रूरत का जो सामान होगा, है ना, हो सकता है हम किसी भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या मशीनरी की हम बात करें, वो हम दूसरे देशों से आयात कर रहे हैं या खरीद रहे हैं, मंगा रहे हैं। तो इसके साथ ही साथ ये तो हो गया राष्ट्रीय व्यापार, जब हम दो देशों की बात कर रहे हैं, और जब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की हम बात कर रहे हैं तो इसमें दो से अधिक देश शामिल हैं। मतलब हम अपना जो प्रोडक्ट है वो कई देशों को बेच रहे हैं और अपनी आवश्यकता के अनुसार बहुत सारे जो उत्पाद हैं वो अनेक देशों से जो है मंगा रहे हैं, तो हम इसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहेंगे। अब हम व्यापार के पक्ष को समझ लेते हैं कि कितने प्रकार के होते हैं ये। तो पहला राष्ट्रीय व्यापार होता है और दूसरा जो है वो आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है। राष्ट्रीय व्यापार का अर्थ होता है देश के अंदर ही किया जाने वाला व्यापार। मतलब हम यदि एक देश को ले लेते हैं, जैसे भारत की हम बात करें तो भारत में ही अलग-अलग राज्यों से जो है वो आयात और निर्यात किया जाएगा, तब हम इसे क्या कहेंगे, राष्ट्रीय व्यापार, या हम इसे आंतरिक व्यापार के भी नाम से जानते हैं।
और दूसरा जो होता है वो आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार या हम ये कहें विदेशी व्यापार भी कहा जाता है इसे। तो इसका मतलब होता है जब दो या दो से अधिक जो देश हैं वो आपस में व्यापार करते हैं, किसी प्रोडक्ट का, उत्पाद का लेन देन करते हैं, खरीद फरोख्त करते हैं, आयात निर्यात करते हैं, तो वो हो गया आपका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। इसका हम एक उदाहरण ले सकते हैं, जैसे हमारे भारत में टीन का उत्पादन अधिक हो रहा है, अभ्रक का उत्पादन अधिक हो रहा है, चाय या कॉफ़ी, जिस भी प्रोडक्ट का उत्पादन अधिक मात्रा में हो रहा है, मतलब हमारी घरेलू खपत से अधिक मात्रा में जब ये उत्पादन किया जा रहा है तो हम अपनी घरेलू खपत के अनुसार इस प्रोडक्ट को, इस उत्पाद को अपने पास रखेंगे और जो शेष या अतिरेक, अतिरेक मतलब आपकी आवश्यकता से जो अधिक उत्पादन हो रहा है उसको हम जब दूसरे देशों को, जिनके यहाँ इस प्रोडक्ट या उत्पाद का जो उत्पादन है वो कम मात्रा में होता है, लेकिन उनकी खपत जो है उनके उत्पादन से अधिक है, अधिक की आवश्यकता है उन्हें, तो वो माल हम उन देशों को बेचेंगे या हम ये कहें कि निर्यात करेंगे। तो ये जो होगा वो आपका होगा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अब इस अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के भी दो महत्वपूर्ण पहलू या पक्ष होते हैं। पहला होता है आपका द्विपार्श्विक, है ना, या द्विपक्षीय व्यापार। जब दो देशों के मध्य ये व्यापार होगा तो हम इसे द्विपार्श्विक या द्विपक्षीय व्यापार कहेंगे। और जब दो या दो से अधिक देश किसी व्यापार में शामिल हैं तो ये बहुपक्षीय या बहुपार्श्विक व्यापार कहा जाएगा। ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा जा सकता है कि द्विपार्श्विक या बहुपार्श्विक या बहुपक्षीय जो व्यापार हैं उसमें क्या अंतर है, स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार के जो प्रश्न है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये हो गई व्यापार की बात। अब हम ये देखते हैं, अगर हम बात करें कि ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की आवश्यकता क्यों पड़ी, है ना, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, तो भाई पहले या प्राचीन समय में हम जाएंगे तो हम देखेंगे कि ये जो व्यापार था या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की कहीं कोई स्थिति नहीं थी। जो व्यापार होता था वो आपके स्थानीय स्तर पर ही होता था, मतलब किसी भी घरेलू बाज़ार में ही या ग्रामीण क्षेत्र में या कुछ उस जो स्थानीय स्तर है वहीं तक ही जो व्यापार की स्थिति होती थी, या हम ये कहें कि आयात निर्यात या खरीदने और बेचने की जो प्रक्रिया है, लेन देन की प्रक्रिया, वो होती थी। लेकिन जैसे जैसे समय के विकास के साथ साथ चीज़ें विकसित होती गई और ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है वो अपने अस्तित्व में आया। तो भाई प्रश्न यह उठता है कि सबसे पहला जो व्यापार है, लंबी दूरी का जो व्यापार है, वो कब किया गया? तो इस संबंध में हम बात कर लेते हैं।
पहले जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार थी उसमें कुछ बाधाएँ थी, जैसे परिवहन की जो बाधा थी वो थी जिसके कारण बहुत लंबी दूरी का जो व्यापार है वो करना असंभव था। और इसके साथ साथ सुरक्षात्मक जो दृष्टिकोण है, सुरक्षा से संबंधित या लूटपाट का जो खतरा है वो भी बना रहता था, जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो था वो अपने अस्तित्व में सही तरीके से नहीं आया था। तीसरी चीज़ ये भी थी कि हम इतने विकसित नहीं थे और चूँकि हमारा विकास उतना नहीं था, लोग पिछड़े हुए थे, तो वो सिर्फ अपनी जो आवश्यकता की वस्तुएँ हैं, जो दिनचर्या के लिए आवश्यक हैं, आपके जीवन के लिए जो आवश्यक हैं, जैसे भोजन है, वस्त्र है, हाँ, इन्हीं चीज़ों का वो आ, क्या करते थे, खरीदते थे उन्हें। हाँ, तो आ, तब आवश्यकताएँ भी सीमित थी, तो इसलिए व्यापार उतना बढ़ा भी नहीं था। और कुछ लोग ही थे जो धनी या अमीर जो व्यक्ति हैं, वो कुछ लोग ही या कुछ जो छोटा सा जो समुदाय है वही आपके महँगे आभूषण का या महँगे जो वस्त्र हैं उनका आ, उनकी खरीद फरोख्त करते थे। तो भाई उसके कारण एक लंबी दूरी का व्यापार करके जो जोखिम भरा होता था उसके लिए जोखिम नहीं उठाया जा सकता था एक छोटे समुदाय के लिए, इसलिए ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पहले उतना प्रचलन में नहीं था। यदि हम बात करें कि सबसे पहले जो लंबी दूरी का व्यापार है वो कब शुरू हुआ, तो हम देखते हैं कि सबसे पहला लंबी दूरी का जो व्यापार है वो रोम से चीन के मध्य जो है वो शुरुआत हुई इसकी। जो रोम और चीन के बीच का जो अंतराल था या जो ये दूरी थी वो लगभग 6000 किलोमीटर लंबी थी। तो सबसे पहले पहला जो है लंबी दूरी का व्यापार रोम और चीन के मध्य लगभग 6000 किलोमीटर लंबे मार्ग में व्यापार की जो है वो शुरुआत हुई। जब चीन से जो रेशमी वस्त्र हैं, है ना, और रोम से जो महँगे आभूषण या आ, हम बात करें किसी भी प्रकार के वस्त्र, वो रोम से आ, आपके आ, हम बात कर लेते हैं इटली, है ना, जिसको हम पर्शिया पहले आ, कहते थे, उसके बाद मध्य एशिया के रास्ते होते हुए चीन तक जो है ये यात्रा की जाती थी। अब उसके बाद हम देखें ये सब, ये सबसे पहले जो है वो शुरुआत थी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की, लंबी दूरी के व्यापार की शुरुआत थी। उसके बाद हम देखेंगे कि धीरे-धीरे विकास ने गति पकड़ी और जो समुद्र में चलने वाले जो युद्धपोत थे उनके माध्यम से यूरोप और एशिया के मध्य में जो है व्यापार की स्थिति जो है वो, लेन देन की स्थिति जो है वो थोड़ी बढ़ गई। और इसी बीच में अमेरिका की खोज हुई।
तो लगभग हम देखते हैं पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास जो है वो उपनिवेशवाद का जन्म हुआ। उपनिवेशवाद जैसे कि दास व्यापार की स्थिति हम कह सकते हैं। व्यापार में, व्यापार के एक नए प्रकार दास व्यापार का जो है अस्तित्व में आ गया वो। उपनिवेशवाद को हम पहले समझ लेते हैं। आपको पता होगा पहले जैसे हमारा देश भारत जो है वो ब्रिटेन ने उसे अपना उपनिवेश बना लिया था, अपना व्यापार, मतलब देश हमारा था लेकिन शासन किसका चलता था? ब्रिटिश देश का। तो इसी प्रकार से किसी को भी अपना दास बना लेना, तो ये दास व्यापार जैसे ही अस्तित्व में आया तो जो हम ये कह सकते हैं जो अमीर देश थे या उस समय जो आर्थिक दृष्टि से विकसित जो देश थे वो क्या करते थे, गरीब या जो पिछड़े हुए राष्ट्र होते थे, है ना, मुख्य रूप से हम बात कर सकते हैं जो स्पेनिश हैं, डच हैं, फ्रांसीसी हैं, यहाँ इस देश के जो विकसित देश के ये जो लोग थे वो क्या करते थे, मुख्य रूप से जो उत्तरी अफ्रीका के मूल निवासी थे उन्हें अपना दास बना लेते थे। मतलब ज़बरदस्ती उन्हें पकड़कर जो नए देश की खोज हुई थी अमेरिका की, वहाँ ले जाते थे और वहाँ पर अपना दास बनाकर उन्हें वहाँ के खेतों में, बागानों में उनसे मजदूरी करवाया करते थे। तो ये हो गई दास व्यापार की स्थिति। और ऐसा ही जितने भी जो पिछड़े हुए राष्ट्र थे, है ना, उन वहाँ की वहाँ के जो लोग थे, वहाँ के जो निवासी थे, उन्हें इसी प्रकार विकसित देश जो हैं जितने भी विश्व में उस समय विकसित जो राष्ट्र थे वो यहाँ के निवासियों को पकड़कर ज़बरदस्ती अपने बागानों में, खेतों में या अपना मजदूर बनाकर उनसे कार्य करवाया करते थे। तो ये जो दास व्यापार का जो हम ये कह सकते हैं अभिशाप रूप में जो हमारे ऊपर था, वो बहुत एक लंबे समय तक चला, या हम बात करते हैं लगभग 200 वर्षों तक इस दास व्यापार की स्थिति रही और ये अभिशाप हमारे ऊपर इस व्यापार के रूप में चलता रहा। उसके बाद हम देखेंगे कि धीरे-धीरे जो है विकास फिर हम करते गए और औद्योगिक क्रांति जो है वो अपने अस्तित्व में आई। लगभग 19वीं शताब्दी के बाद जो है औद्योगिक क्रांति अपने अस्तित्व में आई और उस, उसके बाद क्या हुआ, हम देखेंगे जैसे हम विकसित राष्ट्र और विकासशील देश या पिछड़े देश की हम यदि जब बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि जो विकसित देश हम किस आधार पर उन्हें कह रहे हैं, वहाँ पर नगरीकरण अधिक है, उद्योगों की स्थिति अधिक है, लोगों का जीवन स्तर ऊंचा है, तो इस आधार पर हम उन्हें विकसित राष्ट्र या विकसित देश की संज्ञा दे रहे हैं। तो हम देखते हैं उस समय जो इन क्रियाकलापों में आगे बढ़े थे या अधिक विकसित थे वो उन देशों पर जहाँ पर ये इस दृष्टिकोण से जो देश या राष्ट्र जो है वो पिछड़े हुए थे, उनसे क्या करते थे, मतलब विकासशील देश में से उन्हें कच्चे माल की आपूर्ति या खाद्यान्न की जो आपूर्ति है वो हो जाती थी। और विकसित राष्ट्र या विकसित जो देश थे वो क्या करते थे, अपने यहाँ से जो तैयार माल है वो उन्हें निर्यात करते थे। तो इस प्रकार से ये औद्योगिक क्रांति के आने के बाद जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का विकास होता गया। इसी संदर्भ में भी हम बात करेंगे कि ये अस्तित्व में ही क्यों आया अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, है ना। तो इसके पहले हम ये देख लेते हैं कि औद्योगिक क्रांति के विकास के बाद जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार ने अपना मूल रूप जो है वो पकड़ लिया, या हम ये कहें कि इसका विकास जो है वो अच्छी तरह होता गया। उसके बाद हम ये देखेंगे लगभग प्रथम विश्व युद्ध हुआ, फिर द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। तो प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के होने के बाद कुछ जो देशों ने जो निर्यात किया जाता था उन देशों से या आयात किया जाता था, उस पर कर लगाना, टैक्स लगाना जो है वो शुरू किया, जिसे हम गैट के नाम से जानते हैं। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। तो ये बात हो गई आपके कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कैसे अपने अस्तित्व में आया या उसका इतिहास क्या रहा। अब ये देखते हैं कि इसकी आवश्यकता ही क्यों पड़ी, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की आवश्यकता क्यों पड़ी। भाई आ, हमारी जो पृथ्वी है आ, हम ये देखते हैं उस पूरे पृथ्वी पर आ, ना तो धरातल जो है वो एक समान है, ना वहाँ की जलवायु जो है वो लगभग एक समान है, और इन सभी के कारण वहाँ जो जनसंख्या निवास करती है वो भी एक समान नहीं है। हम अपनी उंगलियों में ही ले लें, हमारी पांचों उंगलियाँ तो एक समान नहीं है। ठीक उसी प्रकार आ, हम देखेंगे कि पृथ्वी में किसी जगह पर आ, किसी स्थान पे आ, जो संसाधन है, जैसे हम किसी भी राष्ट्रीय संसाधन की बात कर लें तो हर जगह आपको लौह अयस्क, हर जगह आपको कोयला ये नहीं मिलेगा। हर जगह आपको चावल का उत्पादन एक समान नहीं मिलेगा, गेहूँ का उत्पादन एक समान नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो धरातल में भिन्नता है, वहाँ मिलने वाले जो खनिज हैं उनमें अंतर पाया जाता है, जलवायु के कारण वहाँ के उत्पादन और प्रोडक्शन में जो है वो अंतर पाया जाता है। लेकिन आवश्यकता तो सभी की है, है ना। मतलब औद्योगिकरण होगा तो आवश्यकता सभी की है कि उन्हें कच्चे माल के रूप में लौह अयस्क चाहिए, ऊर्जा के रूप में कोयले की आवश्यकता है, जल की आवश्यकता है, हाँ, उद्योगों के संचालन के लिए।
तो क्या है? मतलब भिन्नता तो सभी जगह है, सभी जगह एक समान उसकी प्राप्ति नहीं हो रही है, लेकिन आवश्यकता जो है वो सभी की है। तो पहले आ, हम ये कह सकते हैं कि आ, जब प्राचीन समय था तब इसीलिए बाधा के रूप में आ, परिवहन जो है वो एक बाधक के रूप में कार्य करती थी, क्योंकि तब आवागमन के जो साधन हैं या हम ये कहें कि परिवहन के जो साधन हैं वो उतनी विकसित अवस्था में नहीं थे, इसलिए व्यापार का विकास नहीं हो पाया था। लेकिन अगर हम वर्तमान समय में देखें तो आ, हमारा जो परिवहन है वो बहुत अच्छी तरह से विकास प्राप्त कर चुका है या विकसित हो चुका है। हमें हर तरीके से हम ये बोलें कि हमको जितनी देर में एक स्थान से दूसरे स्थान अपने उत्पादन का जो परिवहन है वो करना है या हमें पहुँचना है, तो उस हिसाब से हमारे पास उतने ही जो परिवहन के साधन हैं वो हमारे पास मौजूद हैं। हमको आ, कोई कीमती चीज़ या कीमती सामान हमें एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना है तो उस हिसाब से हमारे पास परिवहन के साधन उपलब्ध हैं। हमें कोई बहुत जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ को दूसरे स्थान तक परिवहन करना है, चाहे वो प्रोडक्ट दूध उत्पाद हो या मछली उत्पादन हो, इस टाइप का जो आ, की जो वस्तुएँ पदार्थ हैं उन्हें भी यदि हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन करना है तो हमें प्रशीतलन या फ्रीज़र जैसी जो आ, अपने परिवहन के साधन में इस टाइप के जो इंस्ट्रूमेंट हैं वो मौजूद हैं, जो उसे बिना ख़राब किए जल्दी से जल्दी उस स्थान तक गंतव्य तक उन्हें पहुँचा सके। तो अब परिवहन जो है वो हमारे लिए वर्तमान समय में बाधा के रूप में नहीं, वो हमारे लिए आ, वो हेल्पफुल है कि वो हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को और आ, उसके कारण जो है वो हमारा व्यापार जो है वो और ज़्यादा बढ़ा है। अब हम देखते हैं, ये तो बात हो गई कि इस अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की आवश्यकता क्यों पड़ी या कैसे ये अपने अस्तित्व में आया। अब हम देख लेते हैं इसमें कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार कौन-कौन से हैं। आधार या हम कहें कि इसे कौन-कौन से कारक जो हैं वो प्रभावित करते हैं। तो ये मुख्य कारक जो है वो आपके सामने आपको नज़र आ रहे हैं। हम एक-एक करके इन सभी पॉइंट पे फोकस करते हैं। तो पहला पॉइंट हम देख लेते हैं, राष्ट्रीय संसाधनों में भिन्नता। राष्ट्रीय जो आ, संसाधन होते हैं, अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बात की कि वो हमें सभी जगह एक समान नहीं मिलते हैं। इनमें हमको जलवायु के अनुसार, धरातल के अनुसार, आ, मतलब उच्चावच के अनुसार जो है अलग-अलग जगह हमें इसमें भिन्नता, इसकी उपलब्धता में भिन्नता मिलती है। तो आवश्यकता के अनु अनुसार जो है, जैसे हम एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। इटली में आ, इटली की जब हम बात करेंगे तो वहाँ के जो कालीन हैं वो प्रसिद्ध हैं। हमारे भारत में जो बनारस की साड़ियाँ हैं वो फेमस हैं। या हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो हमारे छत्तीसगढ़ में कोसा जो है वो फेमस है। वो हर जगह आपको वहाँ पर उसकी उपलब्धता या उस क्वालिटी की उपलब्धता वहाँ पर नहीं मिलेगी, जिसके कारण जहाँ जो वस्तुएँ सीमित मात्रा में हैं वहाँ से जहाँ इनका प्रोडक्शन होता है या जिन अधिक मात्रा में प्रोडक्शन होता है वहाँ से इन्हें, इन वस्तुओं को क्या किया जाता है, आयात किया जाता है। और आ, हम जो अतिरेक उत्पादन हो रहा है, अतिरेक मतलब हम, मैं फिर से कहूँगी कि हमारी आवश्यकता से जो अधिक उत्पादन है वो हम क्या कर देंगे भाई। व्यापार का तो एकमात्र उद्देश्य है लाभ कमाना, है ना। लाभ कमाने के लिए ही जो व्यापार है वो किया जाता है। तो हम अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहेंगे तो हमारे पास जितना भी अतिरेक है हम उसे दूसरे देशों को, जो आवश्यकता वाले जो देश हैं उन्हें बेच देंगे या निर्यात कर देंगे और उसे बेचकर हम लाभ कमाएंगे और बदले में हम ये कर सकते हैं कि हमारी जो आवश्यकता की चीज़ है या वस्तु है उसे हम दूसरे देश से खरीद सकते हैं और आयात कर सकते हैं। तो राष्ट्रीय संसाधनों में भिन्नता जो है वो व्यापार का एक प्रमुख आधार है, जिसके कारण एक देश से दूसरे देशों के मध्य जो है वो व्यापार की शुरुआत हुई। अब दूसरी चीज़ हम देखते हैं जो देशों का पारस्परिक संपर्क और लेन देन की इच्छा, ये भी व्यापार को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करता है, या हम ये कहें कि आधार है। भाई देशों के बीच में जो संबंध है, है ना, वो अच्छे हैं और वो एक दूसरे से आ, हम ये कहें कि लेन देन की प्रक्रिया करना चाहते हैं, चूँकि उनके बीच संबंध जो है वो अच्छे हैं, तब वहाँ पर जो व्यापार को बढ़ावा मिलता है। लेकिन जिस स्थिति में किन्हीं देशों के मध्य संबंध अच्छे नहीं हैं, उनके पारस्परिक संबंध तनावपूर्ण हैं, शांतिपूर्ण संबंध नहीं हैं, तो वो क्या करेंगे, एक दूसरे से व्यापार करने की इच्छा उनकी नहीं होगी। जैसे हम बात कर लेते हैं, जैसे पाकिस्तान और हमारे देश के मध्य जो है वो बहुत अच्छे संबंध नहीं हैं, या अभी हाल फ़िलहाल में जो चाइना के साथ बॉर्डर के कारण हमारे जो, या हम अक्सर ये तनावपूर्ण स्थिति जो है बीच-बीच में रहती ही है, तो हम उस स्थिति में क्या करते हैं, उस व्यापार को हम बढ़ावा नहीं देते।